आए दिन शहर के कुछ ऐसे भी शरारती तत्व हैं जो अपना जन्मदिन का केक तलवार से काट कर फेसबुक पर डालकर लोगों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर रहे हैं, तो वही पुलिस मूक दर्शक बनी हुई है। जब भी किसी को अपना जन्मदिन मनाना हो, वो व्यक्ति अपना जन्मदिन सबसे हटकर करना चाहता है। कोई अपनी फैमिली के साथ मनाता है तो कोई अपनी दोस्तों के साथ मनाता है। कोई दो किलो का केक काटता है तो कोई उससे भी बढ़कर ज़्यादा किलो का केक काटता है। केक कोई भी हो, उसे काट कर ही कार्यक्रम संपन्न किया जाता है। अधिकतर केक प्लास्टिक के चाकू से काटे जाते हैं, लेकिन आए दिन धारदार तलवार से केक काटने का चलन एक फैशन बन रही है। काटोल में ऐसे ही एक तलवार से केक काटने का वीडियो वायरल हो चुका है, जिसके शहर में और ग्रामीण परिसर में इसकी चर्चा हो रही है। जी हाँ, हम बात करने जा रहे हैं अन्ना भाऊ साठे समाज भूषण पुरस्कार प्राप्त जीवन रामचंद्र गायकवाड़, धवड़ लेआउट काटोल, इनके पुत्र शुभम जीवन गायकवाड़ की, जिसने अपने जन्मदिन का केक दोस्तों की मौजूदगी में हथियार कानून की धज्जियां उड़ाते हुए तलवार से केक काटा। तलवार से केक काटने पर केक को दोस्तों को खिलाया जा रहा है। जन्मदिन का केक काटना और खुशियां मनाना कोई गैर नहीं, लेकिन तलवार से केक काटना और उस वीडियो को फेसबुक पर डालना और वायरल करना यह दंडनीय अपराध है। किसी भी प्रकार की बिना अनुमति के हथियार रखना ये भारतीय हथियार कानून के तहत दंडनीय अपराध है तथा यह कार्य धारा चार बटा पच्चीस के तहत ऐसी शरारती तत्वों पर दर्ज किया जाता है। जहां ये तलवार से केक काटा गया, ये काटोल में घटना हुई है। दर्शकों, आप फिर से एक बार ये दृश्य देख सकते हो, जिसमें हथियार कानून की सरेआम धज्जियां उड़ाते हुए बर्थडे बॉय शुभम जीवन गायकवाड़ दिखाई दे रहा है। जैसे तलवार से केक काटने का वीडियो वायरल हुआ, वैसे ही कुछ सामाजिक कार्यकर्ताओं ने इसकी शिकायत काटोल पुलिस थाने में दर्ज कराई। साथ ही nagpur ग्रामीण पुलिस अधीक्षक इन्हें भी पूरी सबूतों के साथ शिकायत दर्ज कराई है, लेकिन पुलिस ने अब तक कार्रवाई नहीं की है। पुलिस जल्द से जल्द ऐसे शरारती तत्व पर कार्रवाई करे और ऐसे इसके आगे भी कोई भी व्यक्ति यदि तलवार से केक काटता है तो उस पर अंकुश लगाए, यही शहर और ग्रामीण के नागरिक चाहते हैं। अब दर्ज कराई गई इस केस में पुलिस का काम किस दिशा में काम करने वाली है, इस और वायरल हुए वीडियो देखने वालों की निगाहें लगी हुई है। बार बार ये दिन आए, बार बार ये दिल गाए, आप जियो हजारों साल, लेकिन हथियार कानून की धज्जियां ना उड़ाए और तलवार से केक ना काटे। INBCN News bureau report, Nagpur.